आप सभी को मेरा नमस्कार, जय माता रानी की। तो दोस्तों, कार्तिक मास में सुनी जाने वाली देवउठनी एकादशी की कहानी आज मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आई हूँ। दोस्तों, एक समय की बात है, एक नगर में एक राजा था। वह उसकी रानी, बेटा तथा प्रजा बहुत धार्मिक प्रवृत्ति के थे। एकादशी के दिन राज्य में कोई भी अनाज नहीं खाता था। अनाज की सभी दुकानें भी बंद रखी जाती थी। राजा सहित सभी लोग फलाहार करते थे या निराहार रहते थे। एक बार भगवान विष्णु जी के मन में राजा की परीक्षा लेने का विचार आया। वे अत्यंत सुंदर स्त्री के रूप में राजमार्ग पर उपस्थित हो गए। राजा का रथ वहां से निकला तो राजा ने उन्हें देखकर मुग्ध हो गए और उनके सामने शादी का प्रस्ताव भी रख दिया। स्त्री बने भगवान विष्णु जी ने कहा, यदि उन्हें पूरे राज्य पर अधिकार दिया जाएगा और जो खाना वे परोसेंगे उसे खाए तो शादी का प्रस्ताव वो मंजूर कर लेंगे। राजा ने इसे स्वीकार भी कर लिया और शादी करके उन्हें राजभवन ले आए। दो दिन बाद कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी का दिन था। नई रानी के आदेश निकलवाया कि रोजाना की तरह अनाज की सभी दुकानें खोली जाएगी। उन्होंने मांसाहारी सहित कई प्रकार के व्यंजन भी बनाए और राजा को परोस दिए। राजा ने कहा, आज एकादशी है, वे सिर्फ फलाहार ही ले सकते हैं। रानी ने उन्हें शादी की शर्त याद दिलाई और कहा कि या तो शर्त पूरी करके व्यंजन खाएं या फिर राजकुमार का सिर काट लाए। राजा धर्म संकट में पड़ गया। अपनी पुरानी रानी से विचार परामर्श किया तो रानी ने भी कहा कि आपको धर्म नहीं छोड़ना चाहिए, अनाज या मांस नहीं खाना चाहिए। राजा ने राजकुमार को बुलवाया और सारी बात बताई तो राजकुमार धर्म की रक्षा के लिए तुरंत सिर कटवाने को तैयार हो गया। राजा ने जैसे ही तलवार उठाई, भगवान विष्णु जी प्रकट हो गए और राजा का हाथ पकड़ लिया। उन्होंने सारी बात बताई और प्रसन्न होकर राजा से वर मांगने के लिए कहा। राजा ने आशीर्वाद के सिवा कुछ भी नहीं मांगा। लंबे समय तक राजा ने सुखपूर्वक राज किया, फिर बेटे को राजपाट सौंप दिया। धर्म की पालना करने से परिणाम हमेशा अच्छा ही मिलता है। कहानी कहने वाले, सुनने वाले सबका कल्याण हो। भगवान विष्णु जी सबकी मनोकामनाएं पूरी करे। तो बोलो भगवान विष्णु जी की जय हो।